नमस्कार स्वागत है आपका दान्यूस पर मैं हूँ आपके साथ श्रिप्राजैनी आज स्वतंतुता दीवस के मोके पर पूरे देश में तिरंगा फेराया किया लेकिन दिल्ली में अर्विंद केश्वाल का शेश महल इससे अच्छूता रह गया जिसके बाद अब केश्वा शोकाने वाला बयान शो आम आद्वी पार्टी के नेता कैलाश कहलोत ने दिया है वो ये कि केश्वाल को उन्होंने आधुनिक स्वतंतुता सेनानी बता दिया है इस पूरे मुद्दे पर विस्तार से चर्चा करेंगे वरिष्ट पतरकार अज़े जी मेरे साथ है अज़े तरीके से आज हर जंगा पर तिरंगा फेराया गया लेकिन सीश महल में आज तिरंगा नहीं फेराया गया हलाकि इसको लेकर पूरी आम आधी पार्टी भड़की हुई है ताना शाही केश्वाल के साथ की गई है यह आखोप लग रहे हैं लेकिन इन सब के बीच जो कैलाश क है इसमें केशवाल को वह आधूनिक सतंत्रता सेनानी बताते हैं क्या कहना है क्योंकि पहले भगात सिंग से तुलना उसके बाद आब जो है आधुनिका सेनानी केशवाल को वाताना यह सब कुछ क्या आम आधी पार्टी करना चीति toteा के मैं आपको इस पर बहुत इस परश्ट बात बता दूँ अगर यह बात सुनीता केजरिवाल में कहीं तो बुड़ा न मानिएगा हम कहेंगे इनकी काउंसलिंग करा और यह बात कैलाज गैलो तुन्होंने कहिए तो हम बताते हैं इसमें है कैलाज गैलो सीनियर आदमी है और आउसतम आप पार्टी के शरीफ लेडरों में है इसलिए इनको लाज पाल ने लजी ने बनाया इसके पहले भी नजीब जंग जब थे तो भी कैलाज गैलो से सभी की पढ़ जाती थी कांग्लेस के नेताओं से भी पढ़ जाती थी यह कटू सच है दूसरी बात ग्रह मंतरी किम देख है थी को जब ऑन्दर के लिए लिए यह ने नियुक्ति किया यह थी क्या चाहते थे इनकी मैडम चाहिए थी क्या है कि मैं जाू ज़न ज़ंगा रोर्ण में इनको हुए नहीं तो तो केजी बाल जी ने अंदर से खबर भेदी आताशी को चुक्दी लगा था लग अब समिस्य करेंगी करें या मनिस्य सैऀंए पार्टी में और भी नेता चाहे रहें हैं जड़ेंखेंगी स्धीर सबस्क्ति करेंई करक्या के और नहीं मिनिस्टर के लिए इसी पीछ में इन्हों मंत्री के बाद ग्रह मंत्री यह दुर्भाग गया पार्टी का दिल्ली का दुर्भाग गया कि कैलाज गहलोत को आंगे होना चाहिए आत्रिसी जी टंगणी मार के आंगे और फिकलाज़ के जहनडा अदिकरत होता कि व मुखमंत्री वाइब कर सकती बंगले में जंडा होता बगार अधिक्रत होता है जो मुखमंत्री आवाज का स्टेडियम, स्टेडियम में इन्होंने फैराया, फैराने के बाद क्या हुआ कि इन्होंने जो बयान सियम इन्होंने ग्रह मंत्री के कहलाज गैलोद ने दिया, ये कहलाज गैलोद का बयान नहीं, आप पार्टी में सुनीता केजीवाल की लिखी हुई स्किप्ट है, मैं आप अभी तक के इतिहास में ना किसी राष्ट पती ना किसी मुखमंति ने किसी विशेश पार्टी का नाम ले करके उसको ब्लेम नहीं किया यह पहला बयान है कि वह जो है आदनिक उसके वह थे सोतंता संग्राम सेनानी थे और उन्होंने बहुत काम किया है 14 आसपतालों निर्मार कराया गयारा नैस पताल कोले हैं और मतले चौदा को रिपेर कराया सिब गयारा स्कूल कोई बड़ी बार ने यह इस तुनीता केजरी वाल ने मैयान देआओ आधिनीक सोथे नता संग्राम स केजरी वाल को दिल्ली की जनता कहे रही है साकी हिंद इन्हों पानी मुफ्त बिजली मुफ्त नहीं है पैसा पर लहा है और इन्हों ने जितनी कहा है कि बस मुफ्त बस नहीं मुफ्त आहि कुछ भी नहीं किया है और इस पार्टी की जो है कहना ने चाहिए जिस पार्टी में इतनी गलत भेमी वह अम्बेदकर जी और भगत सिंग जैसे के बीच में किसकी केजरी वाल की फोटू सुनीता केजरी वाल के दिमाद चला कहना निचाहिए लोग की काउंसलिंग होनी चाहिए कि थोड़ा सिस्टम लखे अभी यहां के नेताओं के बराबर लखे अपनों को सीला दिक्षित के बरा ने रomnia लिवें और पर गल ने पने जेल गये CBI उन्होंने प्रूब किया लोगोंने सबूत दिया कोई अच्छा काम यह नहीं काम किया काम क्या किया करने हर जगह रिष्षत रिष्षत तो कुल मिला के बयान जो उन्हों दिलाया था इस चीज में अपपाहिला यह बयान है छब पंद्रा अगस्त को कोई मुख मंतरी इस तरह का बयान इतने निचले इस तरह का यह कैलाज गैलोत की बासा नहीं है यह जो इसक्रिप्टिंग है यह आ इनको क्या करना चाहिए आज के दिन पहले सीस मैल खाली कर देना चाहिए दिल्ली के सथा संग्राब से लिए सीस मैल रहने के लिए क्लें आप देखिए आप झंडारों करें आज देश में बहुत बड़ा नाम होता सुनीता केजिवाल पूजी जाती मगर नहीं मैं सीस मेल लेकिन वहाँ पर सुनीता केजवाल ने भी कहा है कि चुने हुए मुख्यमंत्री है जाना शाही से उन्हें अंदर जेल में रखा गया है और उन्होंने कहा कि अगर आज तिरंगा नहीं फैराया किया शीश मैल में तो इसका मतलब यह नहीं है कि देश प्रेम जो है वह हमारा आप रोक पाएंगे इस तरीके की बाते वह कर रही है बिल्कुल गलत बोल नहीं है वह जेल चले गए तो इसका मतलब यह तो कोई दूसा नहीं फैराएगा अच्छा यहां पर सवाल यह भी उठता है कि अगर आज तिरंगा नहीं फैराया गया शीश मैल में तो क्या इसका मतलब यह समझा जाए कि इस वजह से कि सरकार को घेर पाएं यह ट्वीट कर पाएं यह बयान दे पाएं कि आप तानाशाही कर रहे हैं हम तिरंगा नहीं फै सब्सक्राइब को मिलेगा साइब मैं तब तक चीफ मिनिस्टर बन जाओ इधर क्या हुआ उन्होंने आठसी को बोल दिया आठसी बाद सोधिया जी छूड़ गए चूड़ने बात किया कैलाज गैलोत को तो खाम खाएं एक लेड़ी को जो आप उनके धर्म पती जो है जेल यह इनका नेतिक दाइत्ता अगर नहीं कर पाई इस पेकाइदे से बहुत गलत बात है कि सबको हाथ पैट दिये हैं है जंडा रोह नहीं कर पाई इतना बड़ा आपके साथ शिष्टम है आप किस हैसे से आप सीज महल में नहीं अगर आप लैने उनकी धन पतनी जेल में तो यहां पर बीजेपी ने भी जो है जवाब दिया है और यह कहा है कि केजवाल जो है वह आधुनिक सवतन्सक्ता सेनानी नहीं है वह आधुनिक नादिर्शा है है तो कितना आप मतलब रखते हैं बीजेपी के इस बयान से की वागई जो फींड है तो यह नादिर्शा से तुल्ला करन A viher है नादिर्शा की तब बीकुंड ने ठीकता था नादिरल सााथ craw 찾 लूटी रहे इनके करकरता काह रहा है और ये तमाम घोटानों में जेल गए है तो आप गोताना से तुलना करना, नादिर सा की तोहिए, नादिर शा के भिया बढ़े हैं, नादिर शा का थो एक छोटे से लंभे का एक जोका था और ये तो जोका नहीं है, यह तो एक वो है जो लू उरती है लोगों को मार देती है यह लू है जो तीन महीने तपिस की चलती है यह लू तो बहुत दिनों से चल लई है तो इस पूरे मामले को लेकर आपने वरिष्ट पतरकार अज़ी जी को सुना जिस तरीके से लगातार आम आत्मी पार्टी आज जो सके तो इस पर आपने वरिष्ट पतरकार अज़ी को सुना है उनकी राय चानी है उनका कहना है कि अगर केश्वाल नहीं थे तो जाहिर तोर पर सुरीता केश्वाल जो कि स्तीश महल के भीतर रह रही है वो वहाँ पर जरोहन कर सकती थी लेकिन उन्होंने नहीं किया इसके प